अब से पहले हम ब्लेंडिंग जार में डालेंगे अपने वाटरमेलन क्यूब्स, जो मैंने पहले से डी सीवेट करके रखी हैं, इसमें बीजे बिलकुल नहीं हैं, और अगर एकाद आ भी जाएं, तो आप निकाल दीजेगा तो अब मैं डालूँगी इसमें रू अब ये आपकी मर्जी है, आप इसकी जितनी फ्लेवरिंग करना चाहें, उतना शुगर, as per your taste, मैं ज्यादा नहीं डाल रही हूँ, ये टी स्पून्स है, विलकुल छोटे से तो मैं त्री डाल रही हूँ, क्योंकि हमने इसमें जामिशेरी भी डाला है, ये वो हाफ लेमन है, अब हम इसे स्कुईज कर लेंगे, ये लेमन डालने से और जामिशेरी डालन चल सके, ये देखिये, इस क्यूब के साथ आप इसे सर्फ कीजे, गर्मियों में ठंडा ठंडा तरबूस का जूस, बहुत ही मज़ेका लगता है, चाहें तो आप इसमें ब्लैक सॉल्ड येनि काला नमक भी डाल के पी सकते हैं, हाजमे के लिए बहुत अच्छा होता है,